हेलो फ्रेंड्स, गुड मॉर्निंग। आज हम आपके साथ शेयर करने जा रहे हैं समर के दो ऐसे ड्रिंक्स जिन्हें पीते ही आप बिल्कुल रिफ्रेशिंग फील करोगे और बहुत ही मज़ेदार ये ड्रिंक बनते हैं। बहुत ही इजी वे से, सस्ते ढंग से हम इसे बनाना आपको बताएँगे। यहाँ पे पहले हम blue लगून Curacao सिरप का बनाते हैं। यहाँ पे मैंने नींबू को स्लाइसेस में कट कर लिया है छोटे छोटे पीसेस में और एक गिलास ले लिया है। उसमें सात आठ छोटे छोटे पीसेस नींबू के डाल लेते हैं और इसके अंदर हम डालेंगे अब मिंट लीव्स, मतलब कि पुदीने के पत्ते। फ्रेश पुदीना लिया है हमने, उसे हम थोड़ा सा तोड़कर इसके अंदर डाल देते हैं और इसे अब थोड़ा सा हम क्रश करेंगे। किसी भी आ, कोई डंडी वगैरह हो या कोई बेलन वगैरह हो, उससे आप थोड़ा सा इसे क्रश कर लें, जिससे नींबू का रस निकल जाए और पुदीने के पत्ते का भी हल्का सा रस निकल जाए। यहाँ पे हम इसके अंदर एक नींबू का जूस डाल देते हैं एक गिलास में। मैंने जूस निकाल के रखा हुआ है, मैंने दो चम्मच डाले हैं। एक नींबू का छोटे का जूस हमने निकाल के डाल दिया है इसके अंदर। अब हम बेलन की हेल्प से इसे थोड़ा सा क्रश कर लेंगे ताकि नींबू का भी जो स्लाइसेस है उनका वो भी क्रश हो जाए, जूस निकल जाए और जो पत्ते हैं उनका भी टेस्ट इसमें आ जाए। थोड़ा सा करना है, बहुत ज़्यादा नहीं करना आपने। क्रश करने के बाद अब इसमें हम डालेंगे थोड़ा सा नमक, बर्फ़ की स्लाइसेस। ये मैंने आइस क्यूब्स डाली हैं। आइस क्यूब्स इसमें काफ़ी सारी जाएंगी। ये काफ़ी चिल सर्व होता है, बहुत ठंडा इसे सर्व किया जाता है। ये इसको नॉर्मल टेम्परेचर पे मतलब सर्व करोगे तो बिल्कुल टेस्टी नहीं लगेगा। काफ़ी सारी बर्फ़ इसमें डाल दीजिए आप। और इसमें अब डाल दें थोड़ा सा नमक। नमक डालने से जो इसका टेस्ट है बहुत ज़्यादा अच्छा हो जाता है। मतलब बिना नमक के ये आपको बिल्कुल अजीब सा लगेगा, फीका फीका सा लगेगा। अब यहाँ पे जो मेन इंग्रेडिएंट है वो कुराकाओ सिरप है। ये ब्लू लगून सिरप होता है। ये मार्केट में आपको इजीली काफ़ी मतलब स्टोर्स वगैरह में मिल जाता है। इसका टेस्ट बहुत अच्छा होता है। यहाँ पे इसके अंदर हम दो बड़े चम्मच भर के डाल देते हैं। ये आपको जो सुपर मार्केट्स होती हैं उसमें मिल जाएगा। इसमें दो चम्मच हमने बड़े वाले भर के डाल दिए हैं। अब इसके अंदर हम स्प्राइट डालेंगे। अगर तो आप स्प्राइट डाल रहे हो तब आपने मीठा नहीं डालना है। अगर आप इसके अंदर सोडा डाल रहे हो, जैसे सोडा वाटर डाल रहे हो, तो उसको डालोगे तो इसके अंदर एक से डेढ़ चम्मच चीनी का ज़रूर जाएगा, क्योंकि वो फीका होता है। तो यहाँ पे या तो आप सोडा डाल लें या आप फिर इसमें अंदर स्प्राइट डाल दें। स्प्राइट मैंने इसके अंदर डाल दिया है। अब इसे मिक्स कर लेते हैं अच्छी तरह। मिक्स करने के बाद ये हमारा ड्रिंक पीने के लिए रेडी है। इसमें हम स्ट्रॉ लगाएंगे, क्योंकि ऐसे पियोगे तो पत्ते आपके मुंह में आएंगे सीधा ही। नींबू की स्लाइस इसे सजा देते हैं और इसके अंदर स्ट्रॉ डाल देते हैं। स्ट्रॉ की हेल्प से इसे सर्व करें और ये बहुत ही अट्रैक्टिव ड्रिंक और अच्छा टेस्टी बनकर रेडी हो गया है। अब हम दूसरा ड्रिंक रेडी करते हैं। दूसरा ड्रिंक बनाने के लिए मैंने गिलास लिया है। इसके अंदर अब फिर वही हम नींबू की स्लाइसेस डालेंगे। सबसे पहले छोटी छोटी स्लाइसेस हैं, सात आठ डाल लेते हैं हम। और इसके अंदर फिर हमने मिंट लीव्स डालनी है, पुदीने के पत्ते तोड़कर डाल देते हैं छोटे छोटे टुकड़ों में। बहुत ज़्यादा क्रश नहीं, चटनी नहीं बनानी है आपने, बस इस तरह थोड़े थोड़े तोड़ने हैं और इसके अंदर डाल देने हैं। बारह से तेरह पत्ते इस तरह आप तोड़ के थोड़े थोड़े डाल दें।
इसका टेस्ट इसमें बहुत अच्छा आता है पुदीने का। और अब हमने इसे थोड़ा क्रश करना है। उसी तरह हम बेलन से इसे क्रश कर लेते हैं। क्रश करके इसका जो पत्ते हैं और जो नींबू की स्लाइसेस हैं, उसका हल्का सा रस निकल जाए, इतना करना है हमने। बहुत ज़ोर के नहीं मारना, नहीं तो ग्लास पे भी इफ़ेक्ट आ सकता है। धीरे धीरे दबा के करना है बस। अब हम इसके अंदर डालेंगे लेमन जूस। एक नींबू का रस डाल देते हैं इसके अंदर। अब नमक डालते हैं टेस्ट के अकॉर्डिंग। नमक बहुत ज़्यादा नहीं, बहुत कम नहीं, थोड़ा सा मीडियम सा हमने वन फोर्थ टी स्पून इसके अंदर नमक डाला है, बिल्कुल छोटे वाला। अब हम इसके अंदर आइस क्यूब्स डालेंगे। आइस क्यूब्स काफ़ी सारी डालनी है, ज़्यादा आइस क्यूब्स के साथ ही इसका टेस्ट अच्छा आता है। चिल होगा तो ये बहुत टेस्टी लगता है। अब इसमें जाएगी स्प्राइट। सोडा डाल रहे हो तो चीनी डाल लीजिए, अगर आप स्प्राइट डाल रहे हो तो कुछ भी नहीं डालना आपने, ओनली स्प्राइट डालना है। मीठा इसके अंदर नहीं जाएगा स्प्राइट के साथ बिल्कुल भी। और अब हम इसे कर देंगे मिक्स, लेमन जूस वगैरह जो भी है इसके अंदर मिक्स कर दिया जाएगा। और इसे अब हम स्ट्रॉ के साथ सर्व कर देंगे। लीजिए, ये ड्रिंक भी अब हमारा बनकर रेडी हो गया है। और अब स्ट्रॉ को इसके साथ सर्व करते हैं और इसमें एक नींबू की स्लाइस लगा देते हैं कट करके, थोड़ा सा डेकोरेट करने के लिए। लीजिए, अब हमारे दोनों ड्रिंक्स बनकर तैयार हैं। बहुत ही लाजवाब ये ड्रिंक बने हैं, लाजवाब टेस्ट होता है। आप मार्केट का कोई भी ड्रिंक भूल जाओगे पीना जब इसे आप एक बार घर पे ट्राई कर लोगे। बहुत ही ईजी वे से और सस्ते ढंग से मैंने आपको बनाना बताया है। एक बार ट्राई ज़रूर कीजिए, अगर ना पसंद आए तो बताइए, अगर पसंद आए तो भी बताइए। कमेंट्स बॉक्स आपके लिए खुला है, जो मर्जी कमेंट आप करके मुझे बता सकते हो। ये ड्रिंक पीने के बाद आपको बहुत ही रिफ़्रेशिंग फील होगा और जिन लोगों को पेट में प्रॉब्लम है उन लोगों के लिए तो ये वरदान है। तो आप इसे बनाइए, बच्चों को दीजिए, लू से बचाता है ये, क्योंकि गर्मियों में आजकल बहुत लू पड़ रही है, उससे आपको ये प्रोटेक्ट करेगा। अगर आपको हमारा वीडियो पसंद आया हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक ज़रूर कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। आगे हम आपके साथ हैं और नई नई वीडियोस लेके आएंगे। तब तक के लिए गुड बाय, आगे नई रेसिपी के साथ मिलते हैं। Thank you for watching.